Hello and welcome Krishna coaching online classes. तो हम डिस्कस कर रहे हैं जीके के क्वेश्चन सीरीज। अभी हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 1635 से। क्वेश्चन क्या है? Who developed the smallpox vaccination? ठीक है, Edward Jenner, Alexander Fleming, Albert Einstein या फिर नन ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर है एडवर्ड जेनर। ठीक है, तो इन्होंने स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन की खोजा था और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया था, उन्होंने पेनिसिलिन का डिस्कवर किया था। याद रखना है आपने, पेनिसिलिन की डिस्कवर किसने की थी, वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। नेक्स्ट थी यूक्लिड वॉस। तो यूक्लिड कौन थे? एक ग्रीक मैथमेटिशियन, बिल्कुल सही है। Contributor to the use of deductive principle of logic as the basic of geometry, बिल्कुल सही है। प्रोपाउंडेड एंड ज्योमेट्रिकल थ्योरम्स, तो सारे स्टेट, स्टेटमेंट्स इसकी करेक्ट हैं। नेक्स्ट है फाहियान वॉस। तो फाहियान कौन था? The first Buddhist pilgrim to of China, uh, to visit India during the reign of Chandragupta Vikram-, Vikramaditya. ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर था। ये फाहियान, ये आता है फाहियान किसके दरबार में आया था, तो ये भी आपने याद रखना है कि ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में आया था फाहियान। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिरदौसी। फिरदौसी वॉज, फिरदौसी कौन था? ए पर्शियन पोइट फिरदौसी, बिल्कुल सही है। Well known for his epic Shahnama, बस ये भी आपने याद रखना, शाहनामा किसने लिखा था? वो लिखा था आ, फिरदौसी ने। और अकबरनामा किसने लिखा था? वो लिखा था अबुल फजल ने। तो इसके जो है वो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। नेक्स्ट है who is, who is also known as the lady with the lamp, lady with the lamp. तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल, सरोजिनी नायडू, रानी लक्ष्मीबाई या फिर बचेंद्री पाल। तो इसका राइट आंसर है Florence Nightingale, option number A. ठीक है, सरोजिनी नायडू आपको पता है इंडियन, अ, फ्रीडम फाइटर भी रही हैं और फर्स्ट इंडियन थी जिन्होंने आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, अ, प्रेसिडेंट रही हैं। कब रही हैं? ये रही है 1925 में। ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई या झांसी की रानी इनको बोला जाता था और इनके बचपन का नाम जो था वो मनु था। बचेंद्री पाल आपको पता है कि पहली फीमेल थी इंडिया की जो कि माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी थी। अब माउंट एवरेस्ट है कहाँ पे? यह है नेपाल में, जिसको नेपाल में क्या बोला जाता है? सागरमाथा।
और इंडिया की जो हाईएस्ट पीक है वो है के टू या फिर गॉडविन ऑस्टिन। नेक्स्ट है गैब्रियल डैनियल फ़ारेनहाइट वॉस, तो ये कौन थे? ए जर्मन फिजिस्ट, ठीक है। डेवलप्ड द मरकरी थर्मामीटर, बिल्कुल सही है, इन्होंने मरकरी थर्मामीटर को डेवलप किया था। कब किया था? 1714 में। डिवाइस टू टेम्परेचर स्केल, तो ये सारी की सारी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट है Galileo was an Italian astronomer who, तो इन्होंने क्या किया था गैलीलियो ने? डेवलप द टेलीस्कोप, बिल्कुल सही है। Develop discovered four satellite of Jupiter, बिल्कुल सही है। Discovered that the movement of pendulum produced a regular time measurement, बिल्कुल सही है। पहले इन्होंने इन्होंने टेलीस्कोप बनाया और उसके बाद उसी से ही फिर इन्होंने जुपिटर के सैटेलाइट को खोजा था। नेक्स्ट है who is known as the father of English poetry, तो इंग्लिश पोइट्री के फादर किसको माना जाता है? वो माना जाता है जॉफ्री चौसर को, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है the American general who led the revolt against the British and declared American independence was, तो वो कौन थे? वो थे George Washington, option number A, जो फर्स्ट प्रेसिडेंट रहे हैं यूएसए के। जॉर्ज डब्ल्यू बुश ये भी प्रेसिडेंट रहे हैं, बिल क्लिंटन भी प्रेसिडेंट रहे हैं, बिल क्लिंटन बहुत फेमस प्रेसिडेंट रहे हैं यूएसए के। नेक्स्ट है who was the founder of Sikh religion, तो सिखों के आपको पता ही है कौन है, वो है गुरु नानक देव जी, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह जी दसवें गुरु थे, लास्ट गुरु थे आ, सिखों के, और उन्होंने ही गुरु गोविंद सिंह जी ने ही खालसा पंथ की स्थापना की थी, ठीक है। ये आपने याद रखना है कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी, वो की थी गुरु गोविंद सिंह जी ने। और देखो क्वेश्चन <clears throat> गुरु गोविंद सिंह से रिलेटेड आ गया। Guru Gobind Singh was the tenth and the last Guru of Sikh, जैसे मैंने अभी बताया बिल्कुल सही है। Founder of Khalsa the inner council of the Sikh, बिल्कुल सही है। कब की थी ये भी आपने डेट याद रखनी है, 1699 में इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना करी थी। और ऑथर ऑफ दशम ग्रंथ, बिल्कुल सही है।
ऑल स्टेटमेंट इसकी करेक्ट है। <clears throat> नेक्स्ट है who invented the radio and wireless system, तो इसका राइट आंसर है Guglielmo Marconi, option number A. Louis Braille कौन थे जिन्होंने ब्रेल लिपि को इन्वेंट किया था? ब्रेल लिपि जिसको अंधे जो हैं उसके थ्रू पढ़ते हैं ब्रेल लिपि से, ठीक है, लुइस ब्रेल ने। <clears throat> नेक्स्ट है sir Humphry Davy was a British chemist who invented the safety lamp for miners. Safety lamp miners के लिए बनाया था, बिल्कुल सही है। Discovered, discover the anaesthetic properties for nitrous oxide, बिल्कुल सही है। तो इसके दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट है who discovered the law of gravitation and three law of motion. Law of motion किसको ने दिए थे ये आपको पता है, सर आइजैक न्यूटन, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है जे जमशेद जी टाटा। टाटा जो फर्म है उसके जो फर्स्ट थे वो थे जमशेद जी टाटा। तो ये आपको इनके बारे में, इनकी आप बायोग्राफी पढ़ना, इनके बारे में पढ़ना, इनकी बहुत ही जो उनकी जीवनी है बहुत ही इम्प्रेसिव है, तो आप इसको पढ़ सकते हो। Jamshedji Tata was founder of the Tata iron and steel company, बिल्कुल सही है। Founder of Indian Institute of Science in Bangalore, बिल्कुल सही है। Built Taj hotel in Mumbai, बिल्कुल सही है, option number A. Taj hotel में ही अटैक हुआ था, आपको पता है, ठीक है। और ताज होटल में पाकिस्तान की तरफ से जो कब्जा कर लिया गया था होटल, और उसके साथ में ही ओबरॉय होटल में भी, जो फाइव स्टार होटल है। नेक्स्ट है who is known as Loknayak and formed the Janata Party and defeated the Congress party in 1977। <clears throat> देखो इसके पीछे रीज़न क्या था, कांग्रेस की पॉपुलैरिटी तो वैसे बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इमरजेंसी जब लग, लग गई थी 75 में, उसके बाद जब इलेक्शन हुआ तो उस टाइम कांग्रेस की पॉपुलैरिटी काफ़ी हद तक बहुत डाउन चली गई थी, तो इसी का ही फ़ायदा उठाया था, ठीक है। तो लोकनायक भी उनको बोलते थे और जनता पार्टी की स्थापना भी उन्होंने करी थी, वो थे कौन, जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण। और इनका एक बहुत ही तगड़ा मूवमेंट चला था यूपी में, जिसकी वजह से इंदिरा गांधी को इमरजेंसी लगानी पड़ी थी। लाल बहादुर शास्त्री कौन थे, ये second prime minister of India रहे हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राजा राम मोहन राय कौन थे? ब्रह्म समाज की जिन्होंने स्थापना करी थी 1828 में, ये फाउंडर थे ब्रह्म समाज के। और आर्य समाज के कौन थे? वो थे दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is why is John Dalton famous for? तो जॉन डाल्टन किसके लिए फेमस थे? ये हैं, देखो, he postulated the atomic theory and defined atomic weight, बिल्कुल सही है। He gave the law according to which of pressure of mixture of gases in the sum of the partial pressure of the components of mixture, बिल्कुल सही है, दोनों स्टेटमेंट इसकी करेक्ट है। Who invented television in 1926? तो आपको ये पता होना चाहिए कि टेलीविज़न को इन्वेंट कब किया गया था, कब किया गया था? 1926 में। किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था जॉन लॉजिक बेयर्ड के द्वारा, ठीक है। कुछ लॉजिक लगा के इन्होंने टीवी को इन्वेंट किया था। नेक्स्ट है John F Kennedy. John F Kennedy कौन थे? One of the most popular president of USA, तो प्रेसिडेंट तो थे यूएसए के, ठीक है। The first Roman Catholic president, ये भी सही है, ये रोमन कैथोलिक प्रेसिडेंट भी थे। Writer of why England slept and profile in courage, तो इसके भी ये राइटर थे, बिल्कुल सही है, इसके सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं। और यूएसए के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? वो थे जॉर्ज वॉशिंगटन। नेक्स्ट है Kanishka. Kanishka was the king of Kushan dynasty, बिल्कुल सही है। A great conqueror but later become a flow follower of Buddha, बिल्कुल सही है। The only ruler of India whose territory extended up to Central Asia, बिल्कुल सही है। तो इसकी सारी स्टेटमेंट्स करेक्ट है, ठीक है। और कनिष्क के टाइम में ये भी आप याद रखना है कि कनिष्क के टाइम में जो सोने के सिक्के जो चलते थे वो सबसे ज़्यादा चलाए गए थे। सोने के सिक्के किसके टाइम में चले थे वो? कनिष्क के टाइम में या फिर कुषाण जो डायनेस्टी थी उनके टाइम में। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ से आगे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।